दोस्तों, इस video में हम आपको बताएंगे कि 24 घंटे अपने घर का लोड चलाने के लिए हमें कितने Watt का solar panel लेना पड़ेगा और बैटरी कितने एम्पियर की लेनी पड़ेगी। देखिए फ्रेंड्स, ये सब कुछ डिपेंड करता है कि हमारे घर पर टोटल लोड कितना है, मतलब कि हम कौन-कौन से उपकरण चलाना चाहते हैं, मतलब कि आप कितने देर तक फ़ैन चलाते हो, कितना फ़ैन चलाते हो, लाइट्स कितना जलाते हो, कितने घंटों तक चलाते हो, टीवी चलाते हो तो कितना टीवी चलाते हो और कितने घंटों तक चलाते हो। तो ये सब कुछ जो है इसी के ऊपर डिपेंड करता है। और इसका हम आपको परफेक्ट कैलकुलेशन आपको निकाल के भी बताएंगे कि कैसे आपको कैलकुलेशन करना है और कैसे आपको पता करना है कि हमारे घर के लिए हमें कितने Watt का solar panel लेना पड़ेगा अगर हम solar panel से पूरे 24 घंटे तक हम अपने घर का लोड चलाना चाहते हैं। तो सबसे बड़ा चीज़ इसमें आपको फ़ायदा होगा कि आपकी घर का बिजली बिल जो है एकदम ज़ीरो रुपये आएगा। अगर आप बिजली का कनेक्शन कटवा भी देते हो तो आपका सारा काम चल जाएगा, टोटली आप डिपेंड हो जाओगे solar panel के ऊपर। तो इस video में हम आपको बहुत ही सिंपल तरीके से बताने वाले हैं। तो सभी से तो पहले यही रिक्वेस्ट रहेगा कि इस video को पूरा ज़रूर देखिएगा अगर आप solar panel परचेज करना चाहते हो अपने घर के लिए। तो तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए इस video को हम शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अभी तक इस video को लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ इस video को लाइक करें और हमारे यूट्यूब चैनल पर अगर नए होंगे तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं इस video को और आपको बताते हैं। देखिए फ्रेंड्स, जैसा हमने आपको बताया कि ये सब कुछ डिपेंड करता है कि हमारे घर पर टोटल लोड कितना है और कितने घंटों तक हम चलाना चाहते हैं। देखिए दोस्तों, solar panel सेलेक्ट करने का हमें दो ऑप्शन मिलता है। सबसे पहला ऑप्शन तो है कि हम अपने घर पर कौन-कौन सा उपकरण चलाना चाहते हैं, कितने कितने Watt की हैं सारे उपकरण, इसको हमें सबको ऐड कर लेना है। लेकिन इसका कैलकुलेशन हमें बहुत ही महंगा पड़ जाता है। देखिए, मतलब कि हम लाइट्स जलाते हैं तो लाइट्स हम 24 घंटे नहीं जलाते हैं, कमरे का लाइट हम रात में ऑफ कर देते होंगे, मतलब कि 24 घंटे में 12 घंटा लाइट जलाते होंगे, 12 घंटे नहीं जलाते होंगे, तो उसका कैलकुलेशन करने में हमें प्रॉब्लम होगा। टीवी जो हम चलाते हैं तो टीवी तो हम 24 आवर्स चलाते ही नहीं है, लगभग 6 से 7 घंटे हम टीवी चलाते होंगे। आपके घर में भी 6-7 घंटे अप्रॉक्स चलता ही होगा। तो हमें इसमें भी प्रॉब्लम होता है कैलकुलेशन करने में। फ़ैन चलाते होंगे हम अपने घर में तो फ़ैन का भी कैलकुलेशन हमें समझ में नहीं आएगा कि अगर हम फ़ैन 24 घंटे नहीं चला रहे हैं, 10-12 घंटे या फिर 15-20 घंटे भी चला रहे हैं, तो हमें समझ में नहीं आएगा कि हम 15-20 घंटे का कैलकुलेशन हम कैसे करें। तो हमें पता नहीं चलेगा कि 15-20 घंटे अगर हमने चलाया तो 15-20 घंटे में इसने कितना Watt जो है बिजली कंज्यूम किया। पता तो कर सकते हैं, लेकिन इसका कैलकुलेशन जो है काफ़ी लंबा चौड़ा हो जाएगा। तो इस कैलकुलेशन को हम साइड में रखते हैं। दूसरा कैलकुलेशन हम आपके सामने रखते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट है। देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपके घर का जो मंथली बिजली का बिल होता है इसको आपको निकालना है। पिछले छः महीने में आपने कितना कितना यूनिट हर महीने इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम किया हुआ है, इसका डिटेल आपको निकालना है। अब उसमें भी होता है कि किसी महीने में हम 200 यूनिट बिजली खपत करते हैं, किसी महीने में 250 यूनिट खपत करते हैं, किसी में 300 कर लेते हैं, किसी में 200 फिर कर लेते हैं। तो इसमें हम कैलकुलेशन परफेक्ट मैच नहीं कर पाता है।
तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, पिछले छः महीने से हमने जितना भी इलेक्ट्रिसिटी यूज़ किया हुआ है सारा यूनिट जो है हमें ऐड कर लेना है। तो अप्रोक्स हम मिला करके चलते हैं कि पिछले छः महीने में हमने 1800 यूनिट बिजली जो है यूज़ खपत किया हुआ है। 1800 यूनिट में पिछले छः महीने का हमारा डिटेल है, मतलब हम एग्जाम्पल के तौर पर हम आपको बता रहे हैं। तो अब हमें क्या करना होगा, तो हमें एक दिन का पता करना होगा कि एक दिन में हमारा कितना हो गया। तो इससे हमें क्या करना होगा, 180 से हमें डिवाइड कर देना होगा। आंसर निकल के आता है 10, यानी कि हम एक दिन में 10 यूनिट बिजली जो है खपत कर रहे हैं। तो इस हिसाब से अब हमें solar panel पता करना होगा कि कौन सी ऐसी solar panel है जो कि हमें 10 यूनिट आराम से प्रोवाइड करा सके। देखिए दोस्तों, Solar भी हमें सोच समझ के खरीदना है। जैसे कि हम सोचते होंगे कि सुबह छः बजे से solar panel काम करना शुरू करता है, शाम को छः बजे तक काम करता है, तो इस हिसाब से हमें नहीं खरीदना है। हमें कोई ऐसा solar panel खरीदना है और टाइमिंग भी देख करके सुबह आठ बजे से वो करंट बनाना शुरू करे तो शाम को पाँच बजे तक वो दस से बारह यूनिट बिजली जो है आराम से बना सके। हमें कोई ऐसा solar panel परचेज करना है। अब यहाँ पर दोस्तों solar panel परचेज करने के लिए हमें टाइमिंग पहले देखना होगा कि हमारा solar panel कितना बजे से कितना बजे तक वर्क करता है। यहाँ पर हम लेकर के चलते हैं आठ बजे से लेकर के शाम को चार बजे तक। तो यहाँ पर कितना घंटा हो गया, हमारा टोटल आठ घंटा हो गया। और हमें कितना यूनिट बिजली चाहिए, कम से कम दस यूनिट। दस यूनिट तो हम इस्तेमाल कर रहे हैं, हम साढ़े दस यूनिट या फिर ग्यारह यूनिट भी हम लेकर के चल सकते हैं। तो सपोज हमें ग्यारह यूनिट बिजली चाहिए तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, ग्यारह को हमें वाट में, ग्यारह यूनिट को हमें वाट में कन्वर्ट करना होगा। तो उसके लिए यहाँ पर ग्यारह हजार वाट हो जाता है। यूनिट को अगर हम वाट में कन्वर्ट करते हैं तो ग्यारह हजार वाट हो जाता है। अब solar panel का टाइम कितना है, मतलब कि कितने घंटे के अंदर में उसको ग्यारह यूनिट बिजली जो है बना के तैयार कर देना है, तो उसके लिए मात्र आठ घंटा ही टाइम है। तो इसके लिए हमें डिवाइड कर देना होगा आठ से, तो यहाँ पर वाट निकल के आ जाएगा, मतलब कि तेरह सौ पचहत्तर निकल के आया हुआ है। तो मतलब हर घंटे कम से कम तेरह सौ पचहत्तर वाट जो है हमें हमें solar panel से बिजली मिलनी चाहिए। तो अब हमें ऐसा solar panel देखना होगा जो कि तेरह सौ पचहत्तर वाट यानी कि सपोज चौदह सौ वाट हमें बिजली बना के दे सके, हमें कोई ऐसा solar panel लेना पड़ेगा। तो अब इसके लिए हमें क्या करना होगा, देखिए गाइस, अब कोई ज़रूरी नहीं है कि हम कोई 1400 वाट का solar panel लेते हैं तो वो 1400 वाट इलेक्ट्रिसिटी बना के हमें दे ही देगा। उसकी भी इफिशियंसी होती है, किसी की 70 परसेंट होती है, किसी की 80 परसेंट होती है। तो अगर हम यहाँ पर 1700 वाट का लेते हैं कोई solar panel, तो इसकी हम 80 परसेंट इफिशियंसी हटाते हैं तो यहाँ पर सत्रह तेरह सौ साठ वाट निकल के आता है। मतलब हमें जरूरत था 1400 वाट करंट की, तो यहाँ पर कितना निकल के आया 1360। मतलब कि हम 1700 वाट का भी अगर हम कोई solar panel लेते हैं तो हमारा काम नहीं चलने वाला है। तो यहाँ पर दोस्तों हमें 1800 वाट का solar panel लेना है, तब दोस्तों हम अपने घर का सारा उपकरण जो है चला सकेंगे। 10 यूनिट बिजली की जरूरत है, तब दोस्तों हमें कम से कम 1700 या फिर 1800 वाट solar panel की आवश्यकता पड़ेगी अगर हमें 10 यूनिट बिजली चाहिए, मतलब कि 10 से 11 यूनिट बिजली चाहिए तो। ठीक है गाइस, अब हमें देखना होगा कि हमें बैटरी कौन सा लगाना पड़ेगा। तो अगर आप 1700 1800 वाट तक जा चुके हो तो उसके लिए आपको देखना होगा कि कौन सा ऐसा बैटरी चूज करें जो, जो कि हमारी बैटरी परफेक्ट हो हमारे solar panel के लिए। देखिए 1700 वाट जो बिजली जो हमारी solar panel बना रही है वो काफ़ी ज़्यादा हैवी हो जाती है। अब दोस्तों उसके लिए हमें कम से कम डेढ़ सौ एम्पियर की चार solar बैटरीज परचेस करनी पड़ेगी, तब जाके हम आसानी से अपनी बैटरी अपनी बैटरी को चार्ज कर, कर सकते हैं अपने solar panel से। अब दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि हमें चार बैटरी क्यों चाहिए। देखिए यहाँ पर हमें कम समय मिलता है हमारी एनर्जी को ज़्यादा से ज़्यादा स्टोर करने के लिए, मतलब कि आठ घंटे ही मिलते हैं हमारे solar panel को बिजली बनाने के लिए, लेकिन हमें रात में भी इस्तेमाल करना होता है, जबकि रात के टाइम में solar panel वर्क नहीं करता है। तो इसीलिए solar panel दिन में ही इतना इलेक्ट्रिसिटी बना के रख दे हमारी बैटरी के अंदर कि हम बैटरी का इस्तेमाल रात में भी कर सकें। अब ज़रूरी नहीं दोस्तों कि हमारा 1400 वाट जो है करंट हम पूरे दिन भर में इस्तेमाल कर जाएंगे, तो उसके लिए हम 700 वाट करंट जो है पूरे दिन भर यूज़ करेंगे और 700 वाट हम रात भर यूज़ रात भर में यूज़ करेंगे, जो हमारी बैटरी में स्टोर रहेंगे। तो I hope कि इस वीडियो में आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा कि आपको कैसे पता करना है कि आपके घर पर कितने वाट का Solar चाहिए और कितने एम्पियर की बैटरी चाहिए। ठीक है गाइज, तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।